कट्यार के बरारी थाना चित्र में दो पक्षों में हुई मार पीट एक पक्ष के तीन लोग घायल आपको बता दे कि कट्यार के बरारी थाना चित्र में दो पक्षों में जम कर मार पीट हो गई जिसमें पहले पक्ष के तीन लोग घायल हो गए जिनका इलाज कटियार सदर अस्पताल में चल रहा है वहीं घायल के परिजनों ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि बीते दिनों घायल की पुत्री का कुछ लोगों ने अपरण कर लिया उनके पिता के दोरा बरारी थाना च्छेतर में मामला दर्ज कराया गया लेकिन दूसरे पक्ष के लोग बार बार पहले पक्ष के साथ मारपीट करते हैं और ये धमकी देते हैं कि केस उठा लो और उनके दोरा केस को नहीं उठाया जाता है जिसको लेकर बार बार दूसरे पक पुरा मामला ये है एक गुंजरा के हैं मेरे फादलीन लोग लगेंगे गुंजरा के हैं और बराडी थाना परता हम लोग का और इनका लड़की को नितेश कुमार में बला फुसला के एक मनाशुपर हो गिया लेकर चला गिया चोड़ दो यार 22 को लड़की अफरन हुआ है औ पता होत हो है नहीं तो फुरा खंधान को मार देंगे तुम्हfäh जतना भी खंधान है और इस क्याव में कई बाड मार्पीट भी हुआ नगी हुआ मोटरेसउकल चोड़ी हो गया बेंसटे जो फिरह में इनका नाम साकांदर चोडरी है इनके सफ कब मार्पिट कल होँ पर व्यवजियार फंठसस्ट मरत भी और यह सब्सक्राइब टूट गया और इन्हारी कंवर कमर टूट गया और पैर में मारा है मथद पर दिया है म Self Made printer sr कौई पॉजिशन क्या है यह मारा जो और फार्म जापमिका नाम है पो लोग नाम क्या नाम है इनका वोकील सिंह गाहलों और आजित सिंह इनका कहना में civili यह अप्राय और लड़की का जो जो पिताजी था जो जिसका गर जल रही है सोहन सिंह और उसका बेटा वह सब भी आके मार कद आज आज आए है इनका लड़का दोठो है एक संतोष कुमार एक नीज़स कुमार वो लोग यहीं है खड़ा है एक होपिडल है कहीं गया है इराज कराने के लिए गया है